जय भोले शंकर जी की। सभी को साथ में प्रणाम। मैं पंजाब से आपका लखविंदर सिंह। दोस्तों, मैं असल जिंदगी से इंसिडेंट इकट्ठे करता हूँ, भाइयों से सुनता हूँ और आपको सुनाता हूँ, ताकि जो गलती उन्होंने की वो आप ना करें। आज मैं आपको एक ऐसी घटना बताने जा रहा हूँ जिससे कि आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। दोस्तों, एक हमारा क्षत्रिय भाई होता है जिसको कि रैलियों में जाने का, समाज की सभाओं में जाने का बहुत ही ज़्यादा शौक होता है। वो भाई जितना हो सके अपने राजपुताना को अपनी सेवा दिया करता था। पर एक बार उसके साथ कुछ ऐसा हो जाता है कि आपको वो बताना बड़ा ही ज़रूरी है। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए, इस वीडियो को देखिए कम और शेयर ज़्यादा कीजिए। होता क्या है दोस्तों, जो आजकल के युवा है ना, समाज के प्रति बहुत ही ज़्यादा फोकस है। ये बहुत अच्छी बात है। समाज के अलावा आपको अपने टारगेट पर भी जो अपने लाइफ में सोचा है उसके ऊपर आपको फोकस होना चाहिए। तो जो वो भाई था, सेवा तो वो बहुत करता था। अब जी जो बंदा सेवा करता है उस बंदे का नाम भी होता है, उसके लिंक, उसका भाईचारा बढ़ जाता है। उस भाई के साथ भी कुछ ऐसा ही था, लेकिन जो उसके भाई के जो फैमिली वाले थे वो उसकी सपोर्ट में नहीं थे। एक दिन क्या होता है कि उसके कोई दोस्त आते हैं दूसरे शहर से। सर्दी का समय था, दिसंबर का महीना था दोस्तों, और उसके दोस्त कोई अचानक ही आ जाते हैं। उन्होंने जहां जाना था वहां के स्टेशन के लिए उनको ट्रेन बस मौके पे नहीं मिलती। अब वो स्टेटस डालते हैं कि जी हम इस शहर में आ गए हैं, और वो भाई देखता है कोई अपना राजपूत भाई आया है। तो जी उसको बड़ी खुशी होती है कि कोई अपना राजपूत भाई आया है। तो वो कहता है घर वालों को कि मेरा एक दोस्त आया दूसरे शहर से। अब जी घर वाले क्या कहते हैं कि तू और तेरा राजपुताना हमें पूरा तंग कर रखा है, कभी सारा दिन खुद भी चैन से नहीं बैठता, ना ही हमको बैठने देता है, अनजान लोगों को घर में बुलाता रहता है। दोस्तों आजकल 90% सोच ऐसी है, ठीक है जी। तो वो भाई को ना बड़ा दुख होता है। वो भाई उस समय ना एक स्टूडेंट लाइफ में होता है, मेरी बात ध्यान से सुनिए, स्टूडेंट लाइफ में, यानी वो अपनी फैमिली पे डिपेंड होता है, उसके पास बजट नहीं होता। पर वो भाई ना किसी की नहीं सुनता, वो जाता है और उस भाई को अपने साथ साइकिल पे लेके आता है। देखिए दोस्तों, बंदा गरीब है पर दिल से कितना अमीर है। अपने साथ लेके आता है और बिठाता है उसको। हार्डली कोई 3-4 किलोमीटर ही जाना होता है, ज़्यादा दूर नहीं जाना होता है। घर में लेके आता है, एक रात निकलवाता है, सुबह घुमाता है, फिर आता है, उसके बाद जहाँ जाना होता है छोड़ देता है। मैं आप सबसे हाथ जोड़ता हूँ ना, पहले काबिल बनो। रजपूती करनी है ना तो पहले काबिल बनो, अपने आप को साबित करो कि आपके अंदर सच्ची गट्स है या बनावटी है, लाइक कमेंट के लिए बस। ठीक है जी। जज्बा, आजकल वो दौर चला गया जब भामाशाह जी के जैसे स्वामी भक्त बंदे हुआ करते थे। आजकल अपने दम पर आपको रजपूती करनी है, अगर कर सकते हो तो आप राजपूत हो, अगर नहीं कर सकते तो आप कुछ नहीं हो। ठीक है जी। पहले अपने आप को प्रूव करो ना कि आप राजपूत हो, आप में टैलेंट है, आप क्षत्रिय हो, आप खुद की अगर आप रक्षा नहीं कर सकते तो दूसरों की कहाँ करेंगे आप रक्षा।
अपने दिल को आपने महल दरबार बना लिया, पर अच्छा है, पर खुद को राजा तो बनाओ। राजा बनाओगे तो आप rajput हो, नहीं बनाओगे तो भाई जय शंकर, आगे आपकी मर्जी है।